Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और जैसे कि पिछले वीडियोस में हमने देखा कि कैसे आप इंफॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर आईडीएस आईपीएस आइडेंटिफिकेशन के अंदर जो एलबीडी टूल है उसको कैसे प्रैक्टिकली यूज करते हैं उसके बारे में हमने सब कुछ जाना। इसी तरह से आज के वीडियो के अंदर हम देखने वाले कि कैसे आप WAFW00F टूल को यूज कर सकते हैं। तो WAFW00F टूल का मेन काम होता है फायरवॉल्स को detect करना कि कौन से वेबसाइट के अंदर कौन सी कंपनी का फायरवॉल लगा हुआ है। तो जो आईटी स्टूडेंट है उनको तो फायरवॉल्स के बारे में पता है, बट जो नॉन आईटी से हैं या फिर जिनको नहीं पता है उनको मैं एक स्टोरी बताता हूँ, Mythological Story, जिसकी मदद से आप फायरवॉल्स को अच्छे से समझ सकते हैं। अब फायरवॉल्स को हम Mythological Story की मदद से समझते हैं। तो जैसे कि आप सभी को महाभारत के बारे में पता ही होगा, जिसको नहीं पता है वो तो ध्यान से सुनेंगे ही, बट जिसको पता है वो भी ध्यान से सुनना। महाभारत में एक पात्र है कर्ण के नाम से, जो कि भगवान सूर्य के पुत्र होते हैं। तो भगवान सूर्य जब कर्ण का जन्म होता है तो उनको कवच और कुंडल देते हैं, जिसको पहनने के बाद कोई भी उनको हार्म नहीं कर सकता है, वो एक तरह से इमोर्टल बन जाते हैं। जैसे कि मान लो अगर कर्ण ने कवच और कुंडल लगा रखा है तो आप कोई भी अस्त्र शस्त्र या फिर जैसे कि आप एटम बम ही फेंक दें तब भी उनका कुछ नहीं बिगड़ सकता है। तो इसी को अब हम मॉडर्न डे के फायरवॉल से मैच कर सकते हैं। जैसे कि अगर किसी वेबसाइट के अंदर बहुत ही टफ फायरवॉल्स लगे हुए हैं या फिर बहुत ही सिक्योर फायरवॉल्स लगे हुए हैं, तो वहां पर आपको उस फायरवॉल को ब्रेक करने के लिए आपको बहुत ही स्किल्ड होना पड़ता है। तो उसको ब्रेक करने से पहले आपको ये जानना जरूरी होता है कि आखिर वो फायरवॉल कौन सा है और कौन सी कंपनी ने उसको बनाया हुआ है। तो उसी को चेक करने के लिए हम WAFW00F टूल का यूज करते हैं। तो अभी हम जान लेते हैं आखिर इसको यूज कैसे करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और फिर मैं इसको मैक्सिमाइज कर देता हूँ। और फिर अगर आप मेरे पिछली वीडियोस देखे हैं तो आपको पता ही होगा कि आखिर इन टूल्स को कैसे यूज करते हैं। तो यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है WAFW00F हाइफन एच। तो इसी तरह से आप यहाँ पर इसको यूज करने के लिए क्या कर सकते हैं, WAFW00F उसके बाद यूआरएल मतलब जो भी वेबसाइट है जिस पर आप अटैक कर रहे हैं उसका लिंक यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं और उसके बाद उसको रन करके उसके अंदर जो भी फायरवॉल्स हैं उसके बारे में सारी जानकारियां निकाल सकते हैं। तो मान लो अगर आपको इन सारे ऑप्शंस को यूज करना है उसके अंदर, तो वहां पर हम क्या करेंगे, WAFW00F और उसके बाद ये ऑप्शन डालेंगे और फिर हम वहां पर अपने टारगेट वेबसाइट का लिंक इंटर कर देंगे और फिर उसको रन कर देंगे। तो उससे पहले हम क्या जान लेते हैं कि आखिर कितने टाइप के फायरवॉल्स होते हैं और कौन सी वेबसाइट्स उनको बनाती है। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, WAF, और यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जो WAFW00F के अंदर डबल ओ है वो ओ नहीं जीरो है। तो इसके लिए हम यहाँ पर टाइप करते हैं WAF और फिर डब्ल्यू जीरो जीरो एफ और फिर यहाँ पर हम टाइप करते हैं हाइफन एल, उसके बाद हम इसको एंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास सारे फायरवॉल्स आ चुके हैं और उनकी कंपनीज आ चुकी हैं। तो यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं ये सारे फायरवॉल्स हैं और मैन्युफैक्चरर के नाम हैं। तो जैसे कि एस एक्स एम एल गेटवे है वो सिस्को ने बनाया हुआ है, ए ई सिक्योर है वो ए ई सिक्योर ने ही बनाया हुआ है, एयरलॉक है इसको फियोन और एर्गॉन ने बनाया हुआ है और अलॉट लॉजिक को अलॉट लॉजिक ने ही बनाया हुआ है। इसी तरह से हम देख सकते हैं यहाँ पर एज्यूरे फ्रंट डोर है उसको माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया हुआ है। और इसी तरह से हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लाउडफ्लेयर का क्लाउडफ्लेयर INC और क्लाउडफ्लेयर DNS ने बनाया हुआ है। इसी तरह से आप जब नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे माइक्रोसॉफ्ट ने एक और फायरवॉल बना रखा है जिसका नाम है ISS सर्वर। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फायरवॉल्स और उनके मैन्युफैक्चरर्स के नाम दिख जाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे कि जैसे हमें किसी पार्टिकुलर वेबसाइट के बारे में जानना है कि इस पर कौन से फायरवॉल्स लगे हुए हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपली टाइप करते हैं WAF और उसके बाद google dot com और उसको हम इंटर कर देंगे। तो ये हमारा टूल रन होने लगा है। सो गाइज यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर हम सिंपली सूडो su कमांड डालेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर टाइप करते हैं सूडो, उसके बाद su और फिर हम इसको इंटर कर देते हैं और फिर यहाँ पर हम अपना पासवर्ड डाल देते हैं और फिर इसको इंटर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास रूट एक्सेस आ चुका है। अभी मैं इसको क्लियर कर देता हूँ और फिर अब यहाँ पर हम टाइप करेंगे अपने WAFW00f टूल को। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपली WAFW00F और फिर यहाँ पर हम अपने वेबसाइट को डाल देते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर टाइप करते हैं www.securitas.com। वैसे जो साइबर सिक्योरिटी के फील्ड में है वो इस वेबसाइट के बारे में जानते होंगे क्योंकि यहाँ पर भी हैकिंग ही सिखाते हैं या फिर साइबर सिक्योरिटी रिलेटेड कंटेंट ही होती है। तो इसके बाद यहाँ पर हम इसको इंटर कर देते हैं। तो ये हमारा टूल रन हो चुका है। अब थोड़ा वेट कर लेते हैं अपने रिजल्ट के लिए। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं फायरवॉल का नेम आ चुका है। तो यहाँ पर securitas.com यूज कर रही है क्लाउडफ्लेयर की फायरवॉल को, जो कि क्लाउडफ्लेयर INC ने मैन्युफैक्चर कर रखा है। तो इसी तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पर टाइप करते हैं WAFW00F और फिर यहाँ पर हाइफन एच, उसके बाद हम इसको इंटर कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास सारे ऑप्शन आ चुके हैं। तो अब हम क्या करने वाले हैं कि यहाँ पर हम दूसरा अपना कमांड डालते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर टाइप करूँगा WAFW00F और फिर वर्जन चेक कर लेते हैं। इसके लिए हम हाइफन वी डालते हैं और फिर यहाँ पर www.securitas.com, उसके बाद हम इसको इंटर कर देते हैं। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास दूसरा रिजल्ट भी आ चुका है। इसी तरह से आप अपने जो भी वेबसाइट के अंदर penetration testing कर रहे हैं उसके जो फायरवॉल्स हैं उसके बारे में आप पता लगा सकते हैं। तो इसको अब मैं कट कर देता हूं और फिर हम जाते हैं अपने एप्लीकेशन के अंदर और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइव होस्ट आइडेंटिफिकेशन। तो अगली वीडियोस के अंदर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप लाइव होस्ट आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं और उसके बाद हम देखेंगे कैसे आप इन सारे टूल्स को प्रैक्टिकली यूज कर सकते हैं। So till then stay safe, stay secure, thank you.